हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीषा स्वागत करती हूँ आपका MLT Education Point पर। प्रीवियस वीडियो में हमने पढ़ा था सेल मेम्ब्रेन के बारे में। आज हम बात करेंगे nucleus के बारे में, जो कि एक सेल का पार्ट है या सेल ऑर्गेनल्स है, जिसमें हम आज nucleus और mitochondria के बारे में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट वन हम बात करेंगे nucleus के बारे में कि nucleus क्या होता है। जैसा कि हमने सेल में पढ़ा था कि सेल के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि ये हमारी सेल है, इसके अंदर nucleus प्रेजेंट होता है, mitochondria होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है और भी cell organelles different different present होते हैं, जिसमें हमने सेल मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ लिया है। तो आज हम किसके बारे में बात करेंगे? nucleus के बारे में। तो nucleus को किसने डिस्कवर किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने इन 1831 में। क्लियर है? रॉबर्ट ब्राउन ने इन 1831 में nucleus को डिस्कवर्ड किया था और इस nucleus को हम सेल का ब्रेन भी कहते हैं। सेल का ब्रेन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को, इसके ग्रोथ को, इसके डिवीज़न को कंट्रोल करके रखता है, इसीलिए हम इसको सेल का ब्रेन भी कहते हैं और कंट्रोल सेंटर भी कहते हैं। तो देखते हैं, it is double membrane enclosed organelle found in eukaryotic cell. ठीक है, तो ये nucleus जो होता है वो यूकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होता है। जैसा कि हमने सेल में पढ़ा था कि प्रोकैरियोटिक सेल जो होती है उसमें वेल डिफाइंड nucleus नहीं प्रेजेंट होता है, जबकि यूकैरियोटिक सेल में वेल डिफाइंड nucleus प्रेजेंट होता है। और क्या हमने देखा कि ये डबल मेम्ब्रेन होता है। जैसा कि हमने सेल मेम्ब्रेन में पढ़ा था कि हमारी सेल मेम्ब्रेन जो होती है वो भी डबल मेम्ब्रेन होती है, जो कि लिपिड की बनी हुई होती है, यानी कि फॉस्फोलिपिड और कोलेस्ट्रॉल की या प्रोटीन की बनी हुई होती है। तो इसी तरीके से ये जो nucleus होती है इसकी लेयर भी, यानी कि इसकी मेम्ब्रेन भी डबल मेम्ब्रेन होती है। तो एक मेम्ब्रेन हमारी ये हो गई इनर मेम्ब्रेन, और एक हमारी बाहर की ओर है, इसे हम कहते हैं आउटर मेम्ब्रेन। ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं? इनर मेम्ब्रेन, और ये बाहर जो है इसको हम कहते हैं आउटर मेम्ब्रेन। ठीक है, ये भी किसकी मिलकर बनी हुई होती है? लिपिड की मिलकर बनी हुई होती है, जैसे कि हमारी सेल मेम्ब्रेन होती है। कंट्रोल सेंटर ऑफ सेल, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इसे हम क्या कहते हैं? ये genetic material in the form of DNA, यानी कि ये डीएनए के फॉर्म में होता है जेनेटिक मटेरियल। तो ये जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है उसको कंट्रोल करता है। बाकी इसकी सेल के अंदर जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है उसको कंट्रोल करता है, प्रोटीन सिंथेसिस को कंट्रोल करता है, इसीलिए हम इसको कंट्रोल सेंटर ऑफ सेल भी कहते हैं। Contain genetic material in the form of DNA with histone protein and form chromosome, यानी कि कंटेन इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, किसके अंदर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, जो कि डीएनए के फॉर्म में होता है, और किसके साथ प्रेजेंट होता है? हमेशा हिस्टोन प्रोटीन के साथ प्रेजेंट होता है। तो ये हमारा क्या है? क्रोमेटिन है।
ठीक है, क्रोमेटिन है जिसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, डीएनए प्रेजेंट होता है, और वो किसके साथ प्रेजेंट होता है, हिस्टोन प्रोटीन के साथ प्रेजेंट होता है। डीएनए जो कि डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है वो इस तरीके से प्रेजेंट होता है, ये इस तरीके से हमारा डीएनए प्रेजेंट होता है। तो ये जो अंदर आपको थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर यानी कि धागे नुमा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, तो इसको हम क्या कहते हैं, क्रोमेटिन। अगला है होल्ड जेनेटिक इंफॉर्मेशन, यानी कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है in the form of DNA, ठीक है, डीएनए के फॉर्म में प्रेजेंट होता है, जो कि इसके अंदर ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन को होल्ड करके रखता है। यानी कि जब कभी सेल डिवीजन होता है, जैसे ये सेल डिवीजन होता है तो ये फर्दर डिवाइड होती है इसमें, तो इसके अंदर जो डीएनए प्रेजेंट होता है वो उसकी क्या बन जाती है, कॉपी बन जाती है, ठीक है, इसकी कॉपी बन जाती है। तो इस ये क्या हो रहा है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफॉर्म हो रहा है, तो इसके अंदर ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन भी ट्रांसफॉर्म होती है, ठीक है। तो ये होल्ड करता है किसको, जेनेटिक इंफॉर्मेशन को। अब हम बात करते हैं इसके कंपोनेंट के बारे में। की बात करें हम तो nucleus जो होता है वो फोर कंपोनेंट से मिलकर बना हुआ होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, nucleoplasm, nucleus और क्रोमेटिन नेटवर्क। तो सबसे पहले हम बात करते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की, जिसे न्यूक्लियर इन्वेलप भी कहते हैं। तो जैसा कि अभी हमने डायग्राम देखा था, उसमें हमने देखा था कि हमारा nucleus जो है वो डबल मेम्ब्रेन से मिलकर बना हुआ होता है, ठीक है, इस तरीके से बना हुआ होता है। अभी डायग्राम में रफ डायग्राम बना रही हूँ, अभी इससे पहले मैंने जो डायग्राम बनाया था वो सही था, बाकी यह मैं आपको समझाने के हिसाब से बना रही हूँ। तो ये यहाँ से इस तरीके से इसको बना देते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, nucleus, ठीक है, ये हमारा क्या है, nucleus. तो ये आपको यहाँ पे जो दो मेम्ब्रेन दिख रही है, it consist of two membrane, ये दो मेम्ब्रेन से मिलकर बना हुआ होता है। जो हमने अभी बताया कि ये बाहर की ओर जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, आउटर मेम्ब्रेन, और ये जो अंदर की ओर होती है, ये अंदर की ओर जो मेम्ब्रेन आपको दिखाई दे रही है इसको हम कहते हैं इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। ये दो मेम्ब्रेन से मिलकर बने हुए होते हैं, कौन कौन से फ्रेंड्स, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन। ये दो मेम्ब्रेन है। ये मेम्ब्रेन क्या करती है, separate the genetic material from cytoplasm. जैसा कि हमने सेल में पढ़ा था कि ये हमारा सेल है, सेल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, फ्लूइड प्रेजेंट होता है, जिसे हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। क्या कहते हैं फ्रेंड्स, साइटोप्लाज्म। अब इस सेल के अंदर ये हमारा यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, nucleus प्रेजेंट है। अब ये nucleus के जो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, जिसे हम न्यूक्लियर इन्वेलप भी कहते हैं, ये क्या करती है, ये अंदर के जो इसके जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है या nucleoplasm प्रेजेंट है, इसको सेपरेट करती है किससे, इस साइटोप्लाज्म से। जैसा कि हमने सेल में देखा था कि ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये इस साइटोप्लाज्म को बाहर के इन्वायरमेंट से, बाहर के पानी से सेपरेट करती है, उसी प्रकार ये साइटोप्लाज्म को और जेनेटिक मटेरियल को सेपरेट करके रखती है।
उसके बाद कंसिस्ट ऑफ लिपिड बाइलेयर, यानी कि ये जो दोनों मेम्ब्रेन होती है इसकी, like cell membrane, cell membrane भी लिपिड की बनी हुई होती है, ये भी लिपिड बाइलेयर की बनी हुई होती है, जैसे कि फॉस्फोलिपिड और cholesterol. Space between two membrane called perinuclear space. अब ये जो हमारी सेल, सॉरी सेल मेम्ब्रेन नहीं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच में यहाँ पे स्पेस प्रेजेंट होता है जहाँ से हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कंटिन्यू होता है। ये हमारा यहाँ से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कंटिन्यू होता है, जिसे हम रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, क्योंकि इसके ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं, इस प्रकार से राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए हम इसको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। तो यहाँ से कौन सा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कंटिन्यू होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से, न्यूक्लियर आउटर मेम्ब्रेन से, तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हम आर ई आर भी कहते हैं। तो space between two membrane called perinuclear space, यानी कि इन दोनों के बीच में ये जो स्पेस है इसे हम क्या कह रहे हैं, perinuclear space. Outer membrane continuous with R E R, यानी कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। मैंने अभी आपको बताया कि ये जो आउटर मेम्ब्रेन है वो कंटिन्यू होती है किसके साथ, इस रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ है। तो ये nuclear pore are composed of several protein, यानी कि आपको ये छोटे छोटे छेद जो दिखाई दे रहे हैं जिसे हम पोर कहते हैं, वो प्रोटीन से मिलकर बने हुए होते हैं। ये इस तरीके से यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये क्या है, जिसे हम न्यूक्लियर पोर कहते हैं। क्या कहते हैं, पोर कहते हैं, जो कि प्रोटीन से मिलकर बना हुआ होता है, जो कि मॉलिक्यूल को मतलब बाहर से अंदर आने के लिए और अंदर से बाहर जाने के लिए आ, काम करता है। यानी कि ये पोर क्या करता है, इसके इसके द्वारा ये जो मॉलिक्यूल अंदर प्रेजेंट होते हैं वो बाहर जा सकते हैं। उसके बाद इसके फ्लो को भी रेगुलेट करके रखता है। तो अब हम बात करते हैं nucleoplasm के बारे में। तो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब देखते हैं nucleoplasm के बारे में। nucleoplasm nucleoplasm क्या होता है, जैसे साइटोप्लाज्म होता है, सेल मेम्ब्रेन सॉरी सेल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है। इसी प्रकार इसमें जेली लाइक मैट्रिक्स प्रेजेंट होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, nucleoplasm. क्या कहते हैं फ्रेंड्स, nucleoplasm. ठीक है, आल्सो नोन एज कैरियोप्लाज्म, इसको हम कैरियोप्लाज्म भी कहते हैं। हेल्प इन डीएनए रेप्लिकेशन, ये डीएनए रेप्लिकेशन में हेल्प करता है क्योंकि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है डीएनए, यानी कि जब सेल का डिवीजन होता है, ठीक है, ये सेल का डिवीजन होता है तो इसके अंदर प्रेजेंट जो जेनेटिक मटेरियल है, डीएनए है, उसके भी कॉपी बनती है। ठीक है, यहाँ पे उसकी कॉपी हो जाती है डीएनए की, तो ये कॉपी होती है, तो ये डीएनए रेप्लिकेशन में हेल्प करता है। Increase cell activities by enzyme, यानी कि इसके अंदर लॉट्स ऑफ एंजाइम प्रेजेंट होते हैं जो कि सेल की एक्टिविटी को इंक्रीज करता है। लाइक मेटाबॉलिक एक्टिविटी हो गई तो उस एक्टिविटी को इंक्रीज करता है किसके द्वारा, एंजाइम के द्वारा। अब हम बात करते हैं nucleoplasm हो गया, अब हम बात करते हैं nucleolus के बारे में कि इसी सेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, nucleolus प्रेजेंट होता है। ये हमारी nucleus है, और इस nucleus के अंदर इस प्रकार से ये nucleolus प्रेजेंट होता है। तो देखते हैं nucleolus क्या होता है। अब बात करते हैं nucleolus की। तो nucleolus जो है वो nucleus का सबसे लार्जेस्ट स्ट्रक्चर है, जो कि nucleus के अंदर जो nucleoplasm प्रेजेंट होता है उसमें प्रेजेंट होता है, जो कि क्या है, लार्ज है, स्पेरिकल्स है और डेंस ग्रेन्यूल्स है, यानी कि इस प्रकार से डेंस होता है ये पूरा। तो ये इस प्रकार से प्रेजेंट होता है, जो कि क्या है, स्पेरिकल है और लार्जेस्ट ऑर्गेनल है। लार्जेस्ट ऑर्गेनल है किसका, nucleus का। During cell division the nucleus disappear, यानी कि जब सेल डिवीजन होता है तो ये nucleolus जो होता है वो क्या होता है, डिसअपियर हो जाता है। इसका काम क्या होता है, सिंथेसिस ऑफ राइबोसोम, यानी कि राइबोसोम का सिंथेसिस करना। राइबोसोम को हम प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स, प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं, क्योंकि ये प्रोटीन का सिंथेसिस करता है। सिंथेसिस ऑफ आरआरएनए, यानी कि आरआरएनए का सिंथेसिस करने का काम कौन करता है, हमारा nucleolus. ठीक है, अब हम बात करते हैं क्रोमेटिन नेटवर्क की, जो कि इस बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है nucleus का। क्रोमेटिन नेटवर्क या फिर क्रोमेटिन फाइबर क्या है, ये हमारा nucleus है। nucleus के अंदर जो आपको थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, यानी कि एक पतला जालीनुमा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, इसे हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, क्रोमेटिन। इसे क्या कहते हैं, क्रोमेटिन। ठीक है, तो इस क्रोमेटिन को या तो हम यूँ कह सकते हैं कि कंटेन द जेनेटिक मटेरियल, यानी कि इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है in the form of DNA with protein. कौन सा प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन, यानी कि डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, हिस्टोन प्रोटीन दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, क्रोमेटिन नेटवर्क, या तो यूँ कह सकते हैं, या फिर ये जो क्रोमेटिन नेटवर्क है वो हिस्टोन प्रोटीन और डीएनए का मिलकर बना हुआ होता है या इसके अंदर प्रेजेंट होता है, जो कि क्या है, जेनेटिक मटेरियल है। With protein molecule organise into structure called chromosome. तो ये क्रोमेटिन मटेरियल कब दिखाई देता है, जब सेल का डिवीजन होता है। ठीक है, ये हमारी सेल है, जब सेल का डिवीजन होता है, हमें ये तो पता ही है कि सेल से ही एक ऑर्गेनिज्म बनता है, यानी कि सेल जो है जब डेवलप होता है, सॉरी डिवीजन सेल का होता है, तो उससे एक बॉडी डेवलप हो सकती है। तो जब सेल का डिवीजन होता है, ठीक है, सेल का डिवीजन होता है, तो उस वक्त जो फेज होती है, इंटरफेज जो होती है फर्स्ट में, उस इंटरफेज में ये क्रोमेटिन मटेरियल जो है वो अपीयर होता है, यानी कि क्रोमेटिन मटेरियल देखने को मिलता है। उसके बाद में जब सेल का डिवीजन होता है तो जो मैच्योर फेज होती है उसमें ये क्रोमेटिन जो है वो किसमें, क्रोमोसोम में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि क्रोमोसोम का शेप ले लेता है। इसमें ये उसको शेप को चेंज कर देता है, खुद के शेप को चेंज कर लेता है, यानी कि कंडेंस हो जाता है इन द क्रोमोसोम, यानी कि ये इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर हमको देखने को मिलता है जब सेल का डिवीज़न होता है, यानी कि जब मैच्योर डिवीज़न होता है उस वक्त। और उससे पहले जो इंटरफेज स्टेज होती है, यानी कि होने वाला होता है डिवीज़न, उस वक्त ये क्रोमेटिन नेटवर्क अपीयर होता है, जिससे क्या हम कहते हैं जेनेटिक मटेरियल। और जब डिवीज़न होने वाला होता है उसके बाद में जब मैच्योर स्टेज होती है तो इसमें ये क्रोमोसोम के रूप में दिखाई देता है, यानी कि ये अपने शेप को चेंज कर लेता है, जिसे हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, क्रोमोसोम। क्या कहते हैं, क्रोमोसोम, ठीक है। और इसके अंदर हमारा क्या प्रेजेंट होता है, ये डीएनए प्रेजेंट होता है, जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, जो कि डबल हेलिकल में प्रेजेंट होता है। इस तरीके से ये क्रोमोसोम में प्रेजेंट होता है। ये क्या है, जेनेटिक मटेरियल है। Appear is thread like structure, आपको दिखाई दे रहा है कि ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है। उसके बाद chromosome are formed after condense of chromatin, यानी कि क्रोमोसोम कब बनता है, ये जब क्रोमेटिन जो है वो कंडेंस हो जाता है क्रोमोसोम में। कब होता है, जब मैच्योर सेल डिवीजन स्टेज होती है उस कंडीशन में, क्योंकि जब डिवीजन होने वाला होता है उसमें जो इंटरफेज स्टेज होती है उस वक्त हमको ये क्रोमेटिन नेटवर्क दिखाई देता है। तो ये क्रोमेटिन नेटवर्क जिसके अंदर क्या प्रेजेंट है, जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है। तो ये जेनेटिक मटेरियल जो है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में भी पास होता है, यानी कि ट्रांसफॉर्म होता है। जैसे कि पेरेंट सेल, ये हमारी पेरेंट सेल है, ये हमारी डॉटर सेल है। अब ये पेरेंट सेल से डॉटर सेल में कौन, डीएनए और प्रोटीन, कौन सा प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन, डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन ये भी ट्रांसफॉर्म होता है, यानी कि ये क्या करता है, इंफॉर्मेशन को होल्ड करके रखता है। जैसे कि आपके पिताजी से आप में इंफॉर्मेशन आई है, ठीक है, यानी कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ये ट्रांसफॉर्म होता है, कौन, डीएनए और हिस्टोन, जो कि क्या है, जेनेटिक मटेरियल है। तो हमने देखा किसके बारे में, क्रोमेटिन फाइबर क्या होता है, क्रोमेटिन नेटवर्क क्या होता है और क्रोमोसोम कैसे बनता है, किससे, क्रोमेटिन नेटवर्क से। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, डीएनए प्रेजेंट होता है, यानी कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात एक और कि हमने देखा कि यूकैरियोटिक सेल के अंदर nucleus प्रेजेंट होता है, प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर नहीं प्रेजेंट होता है। लेकिन यूकैरियोटिक सेल में एक ऐसी सेल है, कौन सी सेल, आरबीसी, जिसके अंदर nucleus नहीं प्रेजेंट होता है। कौन सी ऐसी सेल है फ्रेंड्स, आरबीसी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, point of view main exam, competitive exam, तो आप इस पर स्टार कर लो कि कौन सी ऐसी सेल है जिसके अंदर nucleus नहीं प्रेजेंट होता है, तो उसे हम कहते हैं आरबीसी, यानी कि रेड ब्लड सेल्स। क्लियर है। और अभी हमने देखा था कि ये हमारा क्या है, ये हमारी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। अब ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के यहाँ पे जो पोर्स प्रेजेंट होते हैं छोटे-छोटे, जहाँ से मॉलिक्यूल का ट्रांसफर होता है, तो इन मॉलि-, ये मॉलिक्यूल, सॉरी, ये पोर्स जो होते हैं लगभग कितने प्रेजेंट हो सकते हैं, तीन हज़ार से चार हज़ार पोर्स हो सकते हैं। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ये इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो आरबीसी में nucleus नहीं प्रेजेंट होता है, तीन हज़ार से चार हज़ार पोर्स प्रेजेंट होते हैं।
आर आर एन ए जब जो मैंने आपको बताया था, जो कि क्या करता है, ये राइबोसोम का फॉर्मेशन कौन करता है हमारा nucleolus, ठीक है। और आर आर एन ए का फॉर्मेशन भी करता है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, राइबोसोमल राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि राइबोसोम का फॉर्मेशन कौन करता है, तो nucleolus करता है। ये मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रही हूँ जो कि पूछे जा सकते हैं। और क्रोमेटिन नेटवर्क के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है, जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट होता है, जो कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफॉर्म होते हैं। तो ये आज हमने पढ़ा nucleus के बारे में। अब हम इसके फंक्शन देख लेते हैं। वैसे तो ऑलमोस्ट फंक्शन हमने पढ़ लिए हैं, पर एक बार फिर से देख लेते हैं कि फंक्शन क्या होते हैं। क्या काम होता है nucleus का। Nucleus contain the genetic material. मैंने आपको बताया कि nucleus के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है in the form of DNA, ठीक है, डीएनए के फॉर्म में प्रेजेंट होता है, जो कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफॉर्म होता है। उसके बाद ट्रांसमिशन ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन, यानी कि इसी डीएनए के अंदर क्या प्रेजेंट होती है, ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन को होल्ड करके रखता है, जो कि ट्रांसफॉर्म होती है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में। Formation of ribosome and RNA, जैसा कि हमने देखा था कि ये हमारा nucleus है, इस nucleus के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, nucleolus प्रेजेंट होता है, और ये क्या करता है, राइबोसोम का फॉर्मेशन करता है। राइबोसोम का फॉर्मेशन करता है मतलब कि प्रोटीन का सिंथेसिस, प्रोटीन का फॉर्मेशन भी होगा, क्योंकि इसको क्या कहा जाता है, प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लो कि राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। तो formation of ribosome and rRNA, ये आरआरएनए भी किसके अंदर फॉर्मेशन होता है, इसका nucleolus के अंदर होता है। Responsible for growth and division of cell, यानी कि सेल की ग्रोथ के लिए और सेल के डिवीजन के लिए भी कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, nucleus, ठीक है। प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है, राइबोसोम का सिंथेसिस है मतलब प्रोटीन का फॉर्मेशन भी हो रहा है। Control the metabolic activity of cell, यानी कि ये सभी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को कंट्रोल करके रखता है। जैसे कि राइबोसोम है तो ये राइबोसोम को बोलता है कि भाई तू तेरा काम कर, तू राइबोसोम बना, तू प्रोटीन बना, ठीक है। तो सबको अलग अलग सभी की एक्टिविटी को कंट्रोल करके रखता है, यानी कि सेल की ग्रोथ को कंट्रोल करके रखता है, सेल डिवीजन को कंट्रोल करके रखता है, प्रोटीन सिंथेसिस को कंट्रोल करके रखता है। इसीलिए हम इसको कंट्रोल सेंटर भी कहते हैं, किसका, सेल का। स्टोरेज ऑफ डीएनए, आरएनए और राइबोसोम, यानी कि फॉर्मेशन तो करता ही, साथ ही साथ उनको स्टोर करके भी रखता है कौन, nucleus. तो इतने सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन जो है वो nucleus के होते हैं। तो हमने पढ़ा अभी nucleus के बारे में, अब हम बात करते हैं mitochondria के बारे में। करते हैं mitochondria के बारे में। जैसा कि हमें पता है कि ये हमारी सेल है, इसके अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं उसी में एक ऑर्गेनल्स जो है वो mitochondria भी प्रेजेंट होता है। तो mitochondria के बारे में बात करें तो हमें पता है कि हमारी सेल जो है वो बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करती है, बहुत सारे काम करती है। तो अगर इतने सारे काम करती है तो उसको एनर्जी की ज़रूरत भी होती है। तो वो एनर्जी सेल को कौन देता है? mitochondria. अगर हम एक mitochondria की बात करें, मतलब अगर केवल एक की बात करें तो उसे क्या कहेंगे? माइटोकॉन्ड्रियोन। और अगर बहुत सारे mitochondria की बात करें तो उसे हम क्या कहेंगे? mitochondria. ठीक है, अगर एक है तो माइटोकॉन्ड्रियन और बहुत सारे हैं तो mitochondria. Mitochondria are double membrane bound organelles present in the cytoplasm, यानी कि ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है? साइटोप्लाज्म के अंदर प्रेजेंट होता है। सेल के अंदर साइटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? mitochondria प्रेजेंट होता है, जो कि डबल मेम्ब्रेन बाउंड होता है। अभी तक हमने देखा कि सेल मेम्ब्रेन भी डबल बाउंड होती है, nucleus जो होता है वो भी डबल बाउंड होता है और ये भी डबल मेम्ब्रेन बाउंड होता है। तो ये हमारी बाहर की ओर जो हमें दिखाई दे रही है ये क्या है? हमारी आउटर मेम्ब्रेन, और आपको ये जो अंदर दिखाई दे रही है जो कि फोल्ड हुई है इसको हम कहते हैं इनर मेम्ब्रेन। ठीक है, ये हमारी इनर मेम्ब्रेन है और ये हमारी आउटर मेम्ब्रेन है। प्रोड्यूस एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्या कहते हैं हम इसको? एटीपी को एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ये एटीपी प्रोड्यूस करता है, the main energy molecule used by cell, यानी कि ये क्या करता है? एनर्जी प्रोड्यूस करता है। जब हम कोई न्यूट्रिएंट लेते हैं, कोई भी जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, तो उसका क्या करता है? ये ब्रेकडाउन करता है, breakdown nutrient and form ATP, यानी कि एटीपी का फॉर्मेशन करता है और इसी एटीपी को सेल जो है वो एनर्जी के रूप में यूज में लेता है। ठीक है, तो प्रोड्यूस एटीपी यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट द मेन जो क्या है एनर्जी मॉलिक्यूल है यूज्ड बाय सेल, और इसी एनर्जी मॉलिक्यूल को ये सेल जो है वो एनर्जी के रूप में यूज में लेता है। Known as power house of the cell, इसको हम इसीलिए power house of the cell भी कहते हैं क्योंकि इसी से सेल को एनर्जी मिलती है। अब हमने देखा कि ये mitochondria जो होता है वो डबल मेम्ब्रेन होता है, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन। इसके बारे में हम स्ट्रक्चर में डिटेल में बात करते हैं, पर उससे पहले मैं आपको एक बात और बता देती हूँ कि नंबर ऑफ mitochondria यानी कि इस mitochondria के नंबर डिपेंड करते हैं सेल की एक्टिविटी के ऊपर। यानी कि जैसे कि लीवर सेल है, ये ज़्यादा एक्टिविटी करती है तो इसको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, जितना ज़्यादा काम करोगे उतनी ज़्यादा एनर्जी लगेगी। तो अगर लीवर सेल है इसको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत लगती है, इसीलिए इसमें 500 से 1500 लग प्रेजेंट होते हैं। जैसे मसल सेल है तो उसके लिए भी एनर्जी की ज़्यादा ज़रूरत होती है तो उसमें भी ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। स्पर्म है इसके लिए कम लगती है तो इसमें 25 प्रेजेंट होते हैं। जैसे रेट हम बात करते हैं mitochondria के स्ट्रक्चर के बारे में।
अब हम बात करते हैं स्ट्रक्चर की। तो स्ट्रक्चर में हमने पहले देखा कि ये जो mitochondria है वो डबल मेम्ब्रेन से मिलकर बना हुआ होता है। एक तो होती है आउटर मेम्ब्रेन और एक होती है इनर मेम्ब्रेन। ठीक है, अब हम सबसे पहले बात करते हैं किसकी, आउटर मेम्ब्रेन की। तो ये आउटर मेम्ब्रेन क्या करता है, cover the surface of mitochondria and contain protein known as protein called porins. यानी कि मैंने ये यहाँ पे डबल लिख दिया, and contain protein known as porin. ठीक है, यहाँ पे नोन एज पोरिन आएगा, ये यहाँ पे डबल लिख दिया था, नोन एज पोरिन्स। ठीक है, तो ये जो आउटर मेम्ब्रेन है वो क्या करती है, कवर करके रखती है mitochondria को, या इसके इनर मेम्ब्रेन को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। और इनके अंदर प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं जिसे हम पोरिन्स कहते हैं, और इन पोरिन्स की मदद से मॉलिक्यूल जो है वो ईजिली इससे बाहर जा सकते हैं या ईजिली आ सकते हैं। तो एलो मूवमेंट आयन, यानी कि आयन के मूवमेंट को भी अलाउ करते हैं, यानी कि ईजिली अंदर से बाहर जा सकते हैं और ईजिली आ भी सकते हैं। एंजाइम इन्वॉल्व फॉर ऑक्सीडेशन, यानी कि इसमें क्या होता है, सेल्यूलर रेस्पिरेशन भी होता है। सेल्यूलर रेस्पिरेशन जैसे कि कोई भी फूड स्टफ हो, ठीक है, यानी कि जैसे कि फूड स्टफ है, अब उस फूड स्टफ से ऑक्सीडेशन होगा, यानी कि ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन किसकी प्रेजेंस में होगा, in the presence of oxygen. Oxygen इसने कहाँ से ली, बाहर से इसने क्या ली, ऑक्सीजन ली, और एंजाइम इसके अंदर प्रेजेंट है, तो ये एंजाइम और ऑक्सीजन मिलकर क्या बनाएंगे, कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ बनाएंगे। तो इसमें क्या करेगी, इस कार्बन डाइऑक्साइड को ये क्या करेगी, बाहर निकाल देगी। ठीक है, तो इसने क्या ली, ऑक्सीजन ली बाहर से और कार्बन डाइऑक्साइड को इसने बाहर निकाला, तो ये क्या हो गया, रेस्पायरेशन हो गया। तो ये एंजाइम यूज करता है, इन्वॉल्व होता है किसमें, ऑक्सीडेशन में। Inter membrane space, inter membrane space हम किसे कहते हैं कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये बाहर क्या है, आउटर मेम्ब्रेन है और अंदर जो है वो फोल्डेड स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, जिसे हम कहते हैं इनर मेम्ब्रेन। अब ये आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के यहाँ पे जो ये स्पेस प्रेजेंट है यहाँ पे, इसे हम क्या कहेंगे, इनर इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं किसकी, इनर मेम्ब्रेन की। हम बात करते हैं इनर मेम्ब्रेन के बारे में। तो इनर मेम्ब्रेन कहाँ पे प्रेजेंट होती है, अभी हमने देखा कि ये हमारी क्या है, आउटर मेम्ब्रेन है, और ये हमारी क्या है, इनर मेम्ब्रेन है, जो कि इस तरीके से फोल्ड हुई हुई है। ठीक है, यहाँ पे ये फोल्ड हुई है, तो इसे हम क्या कहते हैं, इनर मेम्ब्रेन। ठीक है, ये इनर मेम्ब्रेन क्या करती है, कंपार्टमेंट बना लेती है या फिर सेक्शन बना लेती है ताकि इसको एटीपी सिंथेसिस के लिए ज़्यादा जगह मिल जाए। ठीक है, तो contain enzyme for ATP production, इसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, एंजाइम प्रेजेंट होते हैं जो कि एटीपी प्रोडक्शन के लिए, सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं।
परमिएबल ऑक्सीजन और एच टू ओ, यानी कि ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, पर ये जो आ, हमारी आउटर मेम्ब्रेन है ये भी सेमी परमिएबल होती है, लेकिन इसमें जो मॉलिक्यूल है वो इजीली पास हो जाते हैं। तो ये मोर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, मतलब कि ये इजीली किसी भी मॉलिक्यूल को आने या जाने नहीं देती है। ये इसके ऊपर डिपेंड होता है, इसकी इच्छा होती है तो मॉलिक्यूल को बाहर भेजेगी, नहीं तो नहीं भेजेगी, मतलब कि इस तरीके से होता है। Fundamental site of ATP generation, यानी कि fundamental site of ATP generation, यानी कि एटीपी यहाँ पे जनरेट होती है, एटीपी का फॉर्मेशन होता है। एटीपी का फॉर्मेशन कब होता है? जब हम कोई न्यूट्रिएंट लेते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन हो गया, उसका ब्रेकडाउन होगा और क्या होगा, एटीपी का फॉर्मेशन होगा और उससे हमें एनर्जी मिलेगी, उससे हमें नहीं सॉरी सेल को एनर्जी मिलेगी। तो उसको इतने सारे काम करती है सेल, तो एनर्जी की ज़रूरत तो होती ही है, तो वो कहाँ से मिलेगी उसको? एटीपी से। Space within inner membrane known as matrix. अब हम देखते हैं कि ये जो इनर मेम्ब्रेन है इसके अंदर आपको ये जो स्पेस दिखाई दे रहा है ये यहाँ पे, इसे हम क्या कहते हैं? मैट्रिक्स। ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं? मैट्रिक्स। और इसी मैट्रिक्स के अंदर बहुत सारे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, जैसे राइबोसोम होता है, डीएनए होता है, एंजाइम होता है, प्रोटीन होते हैं। ये सारे किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं? मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। Inner membrane has several fold called cristae. इसके ये जो इनर मेम्ब्रेन है यहाँ पे ये सेवरल बहुत सारे फोल्ड प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया है, तो ये क्या है, इसे हम क्या कहते हैं? क्रिस्टी। तो ये फोल्ड क्यों होते हैं? इसलिए होते हैं क्योंकि इससे क्या होता है, इसका सरफेस एरिया जो है वो इंक्रीज हो जाता है। इंक्रीज हो जाता है मतलब कि ये इस आउटर मेम्ब्रेन से बड़ी है, लेकिन ये इस फोल्ड हो गई है इसीलिए ये हमको छोटी दिखाई दे रही है। बाकी ये आउटर मेम्ब्रेन से क्या होती है, बड़ी होती है। तो इसलिए ये फोल्ड इसलिए बन गए हैं, यानी कि क्रिस्टी जो है वो इसलिए है क्या कि इसके अंदर जो एटीपी सिंथेसिस होता है, ठीक है, तो उसको जगह ज़्यादा मिल जाए एटीपी सिंथेसिस के लिए, इसीलिए ये फोल्ड हो जाती है। They have own DNA and protein. इसके पास इसका खुद का डीएनए होता है और राइबोसोम होता है, यानी कि इसके पास जो राइबोसोम होता है वो खुद क्या करता है, प्रोटीन का सिंथेसिस करता है। प्रोटीन का काम क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है मॉलिक्यूल का। और डीएनए का काम क्या होता है, जैसे कि हमने पढ़ा कि अभी तक सेल के अंदर जो nucleus प्रेजेंट होता है केवल उसी के अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है, लेकिन ये एक सेल का ऐसा ऑर्गेनेल है जिसके अंदर इसका खुद का डीएनए होता है, यानी कि ये खुद से डिवाइड हो सकता है। इसको डिवाइड होने के लिए nucleus जब सेल डिवीजन होता है तो उसके लिए ये उस पर डिपेंड नहीं होता है। इसके पास इसका खुद का डीएनए होता है तो ये खुद से ही डिवाइड हो सकता है। जैसे कि हमने देखा कि nucleus के अंदर जो है वो डबल हेलिकल डीएनए प्रेजेंट होता है, जबकि इसमें जो डीएनए प्रेजेंट होता है वो सर्कुलर फॉर्म में होता है। कौन से फॉर्म में होता है? सर्कुलर फॉर्म में होता है। ये इंपॉर्टेंट है कि ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनल है जिसके अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है, तो mitochondria के अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है। तो अभी हमने देखा outer membrane, inter inner membrane यानी कि इसके स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम बात करते हैं इसके फंक्शन के बारे में कि mitochondria का क्या-क्या फंक्शन होता है। फंक्शन के बारे में कि इसका काम क्या होता है। प्रोड्यूस एनर्जी, एनर्जी का प्रोडक्शन करना, ये मैंने आपको बता ही दिया है। मेटाबॉलिक एक्टिविटी ऑफ सेल यानी कि सेल की मेटाबॉलिक एक्टिविटी को रेगुलेट करके रखता है। जो भी हम प्रोटीन लेते हैं, जो भी न्यूट्रिएंट लेते हैं, उनका ब्रेकडाउन करने का काम करता है। Responsible for cell growth and multiplication यानी कि सेल की ग्रोथ के लिए और मल्टीप्लिकेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि सेल की ग्रोथ होगी तो उसको एनर्जी की ज़रूरत तो होती ही है, तो ये एनर्जी का प्रोडक्शन करता है। वेस्ट एलिमिनेशन, वेस्ट एलिमिनेशन मैंने आपको अभी बताया कि ऑक्सीडेशन यानी कि सेल्यूलर रेस्पिरेशन का काम भी करता है। तो उसमें ये क्या करता है, ऑक्सीजन लेता है और ऑक्सीजन और एंजाइम की प्रेजेंस में क्या करता है, सी ओ टू और एच टू ओ बनाता है। तो इसी सी ओ टू को ये क्या करेगा, बाहर निकाल देगा। तो ये क्या है, वेस्ट है, तो वेस्ट को एलिमिनेट करने का काम भी करता है। मेंटेन कैल्शियम आयन कंसंट्रेशन यानी कि कैल्शियम आयन कंसंट्रेशन को मेंटेन करके रखता है, क्योंकि कैल्शियम आयन जो होता है वो ज़रूरी होता है, जैसे ब्लड क्लोटिंग के लिए ज़रूरी होता है, मसल कॉन्ट्रेक्शन के लिए ज़रूरी होता है। तो आज हमने पढ़ा nucleus और mitochondria के बारे में। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।